हुआ हलो फिरी से आपका एक बार स्वाज़त है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेक्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यस्वित अग्यों महाराष्टी में अकोला में प्रैटिस करता हूं आज मैं आपको बात पताने वाला हूं डायबेटिस और डिप्रेशन के बारे में थॉमस विलिस करके एक सैंटिस्ट थे बिटिश फिजिशन सत्रावे सदी में शर्तक में उन्होंने ये कहा कि निराश्या और उदासिंता के कारण डायबेटिस होता है अजिसा होने उससमें कहा था कि डायबेटिस का प्रमुक कारण जो है वह निराश्या और उदासिंता है डिप्रेशन के पेश्ट को देड़ से दो गुना ज्यादा गति से diabetes होने का चांस है कि डिपरेशन जल्दी डेवलप हो सकता है बाकी population के comparison में तना की वजह से मतलब chronic stress है नर्वस ने से depression है chronic तो उसके वजह से मोटापा और diabetes यह बीमारी जल्दी हो सकती है ऐसा भी scientist लोगों ने researches में पता हुआ है क्या हुआ है कि मानसीक बिमारी जिनको है वह बैठा काम ज्यादा करते हैं ज्यादा घुमते फिरते नहीं है उसमें वह धुम्रबा ने दि करते होंगे खाने पिने में कमियां होंगी कुछ बराबर balance diet नहीं लेते होंगे और बैठा काम करना ज्यादा exercise नहीं करना यह कारे निदी हो गया तो मानसीक रोग्यों को diabetes होने का चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है अपार्ट फॉर्म दिप्रेशन मोटाबा जिनको है उनको 25 परसंट ज्यादा गती से सब्सक्राशन दिप्रेशन गोटे सेसे बाम से छी होने का और बहुत में 11 डिपरेशन दिक्वादा श्यादा अब है। इस में हिल् दिप्रेशन के साथ साथ आ नशा साथ चिंता हो थी उसके साथ ऊसके साथ उनको सब्सक्र अ सुगर की म देख्रण खुन में ज्यादा बढ़ने से sexual problem भी उनको होता है एथ्रस्वर्शी होने के कारण से खुन में शक्कर बढ़ती है उसके कारण फिर sexual dysfunction भी होता है heart problem भी उनमें divide मतलब ज्यादा develop हो सकते है तो diabetes के patient लोगों में depression है anxiety है heart problem है दिल के दवरे ज्यादा मतलब जल्दी आ सकते हैं sex problem है फिर इसके वज़े से दवाई चुनने में हमको बहुत तकलीब हो जाती है कि दवाई को उसी चुनना diabetes के patient को हाथ पर में आग अंगार होती देती है निरोपेथी होने के कारण कुछ लोगों में तो वह उसके लिए फिर दवाई हमको देने पड़ती है और वह दवाई दी देते है तो इधर sexual problem में ज्यादा दिखाए देता है वह दवाई के कारण भी हो सकता है मतलब उसके side effect दवाई के अब यह सब डिप्रेशन को ट्रीट करने के लिए कि उसमें sexual function disturb हो जाता है कुछ दवाई ऐसे कि हार्ट प्रॉब्लेम असोसेटेट है तो हार्ट प्रॉब्लेम प्रॉब्लेम दवाई दे सकते नहीं तो ऐसा सब तोल मोल के दवाई उसमें देना पड़ता है और डिप्रेशन का यह यह कि डाइवेडिस के लोगों में करना पड़ता है क्या है कि डाइवेडिस का पेशन जो है उसको वैसी इंशुलीन लेना है या उसको डाइवा अंटिडाइवेटिक ड्रॉब्लेने का है उससे वह परेशान हो जाता है खून दपास हो शुगर बार-बार चेक करते जाओ और डाइवेडिस के पेशन को यह देखना चाहिए कि उसको डिप्रेशन है क्या और हर डिप्रेशन के पेशन को देखना चाहिए उसको डाइवेडिस हो रहा है क्या क्योंकि उसके चांसे ज्यादा है इदि मोटा पाए तो मोटा मोटे लोगों को भी मतलब जो जिनके बहुत ज्यादा वजन है उनको डाइबीटी जल्दी होता है तो इसा में रखते हुए डिप्रेशन और डाइबीटीस का बहुत करीब का रिष्ता है और उसमें सतर करेहना चाहिए और अपना अपना इलाज लोगों ने ठीक मातरा से बराबर करके अपार्ट फ्रॉम मेडिकेशन मेडिकेशन के अलावा साइको थेरपी 504 फिर हिपनो थेरपी और फिर कॉगनिटिव थेरपी ऐसे अलग-अलग काउंसिलिंग के जो तरीके है या साइको थेरपी है वो करते है तो जल्दी डिप्रेशन अच्छा हो सकता और अच्छे जीवन जी सकता है बहुत सारे लोगों को नाइबिटीस डेवलप हो रहा है हाट अटैक्स आ रहे उसके साथ साथ डिप्रेशन भी आ रहा है तो लोगों को ये शेर करो उनको जानकारी दो ताकि सबके लिए मानसिक स्वास्त और वेसन मुक्त भारत ये जो हमारा संकल पर उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा आप भी हमारे पार्टनर उसमें बन जाएगे थैंक्यू वेरी मच्छ थैंक्स फर वाचिग जाएगे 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 जाएगे